हेलो फ्रेंड्स आज का टॉपिक है पॉज़न डिस्टिबिउशन तो पॉज़न डिस्टिबिउशन क्या कहता है कि डिस्क्रीट रैंडम वैरियेबल एक्स is said to have a poisons distribution with parameter mu mu का greater than 0 होना चाहिए यह mu का condition है और इसका distribution क्योंकि यह discrete random variable है तो discrete random variable इस तरीके से लिखेंगे यह x है 0 से 1, 2, 3 और f of i मतलब probability mass function है f of 0 up to f of यहाँ पे कोई भी f of n तक value जा सकता है तो यह जो probability mass function को जो value होता है presence distribution में वो होता है e to the power minus mu mu to the power i by factorial i और यह जो mu होता है वो greater than 0 होता है तो क्योंकि यह mu जो है greater than 0 है क्योंकि mu greater than 0 है इसका मतलब यह जो value होगा e to the power minus mu mu to the power i by factorial i यह भी greater than 0 होगा इसका मतलब कि f of i greater than 0 यह जो हमारा condition था कि probability mass function जो है greater than 0 होता है वो satisfy कर रहा है और जो दूसरा है यह first हो गया और जो दूसरा है हम लोग होगा इसमें हम लोग क्या देखेंगे कि summation of i equals to 0 to infinity f of i इसकी जो value होती है वो 1 होता है first है f of i greater than 0 जो कि हम लोग के पता ही है इसलिए हम लोग यहाँ पे mu को जो है greater than 0 लिये है और यहाँ पे यह value अब हम लोग देखेंगे कि इसका mean कैसे निकालते है तो mean मतलब क्या होता है mean मतलब होता है expectation value of x और यह होता है summation of i equals to 0 to infinity i into f of i यह होता है mean का formula discrete random variable में तो इसको f of i का जो value है हमारा यह इसमें put करेंगे तो से put करने से आएगा summation i equals to 0 to infinity i into e to the power minus mu mu to the power i by factorial i अब इस factorial i को जो हम लोग तोड़ेंगे तो यहाँ पे आजाएगा summation of i equals to 0 to infinity i into e to the power minus mu mu to the power i by i into i minus 1 का factorial लिख सकते है इसको तो यहाँ पे देखेंगे i से i cancel हो गया और e to the power minus mu को बाहर निकाल सकते हैं क्योंकि यह जो value है i से infinity है तो यह हमारा constant बाहर आ सकता है तो यह लिख देंगे e to the power minus mu sigma of i equal to 0 to infinity mu to the power i by i minus 1 का factorial अब इस value को जो हम लोग open करेंगे इसको open करेंगे तो क्या हैगा e to the power minus mu हमारा जो value है यहाँ पे i equal to 0 से infinity है तो अगर हम लोग यहाँ पे देखें के infinity तक जा रहा है तो हम लोग 0 वाला value को निकलेट भी कर सकते हैं तो हम लोग यह लिख सकते हैं कि i equals to 1 to infinity लिख सकते हैं इसको और यहाँ पे इसको open करेंगे हम लोग क्योंकि जीरो वाला value को हम लोग यहाँ पे लेंगे तो प्रॉब्लम हो सकता है और हम लोग 0 को निकलेट कर सकते हैं इसलिए हमने यहाँ पे 0 को निकलेट किया अब इसको अगर हम लोग यहाँ उपे वाले प्रॉट करेंगे याई के जगह पर यहाँ पर करेंगे तो म्यव और यहाँ पे 0 का फैक्टोरियल प्लस यहाँ पर हो जाएगा म्यू का स्कुेर डिवैड़ेट बाई यहां पर 2-1 यानि के 1 काफिक आरेक्टोरियल इस तरह के मियु-3 by 2!! और इसे तरीका से यह इन्फीनिटी तख जाएगा उसके बाद होगाद MUSIC इटूध पावर माइनस म्यू यहां से मू कॉमन ले सकते हैं सारा से तो यह एक मू कॉमन ले लेंगे तो यहां बचेगा 1 कह वन की जीरो का फेक्टोरियल मन होता है और यह mu common ले लिए तो 1 1 plus mu by 1 factorial plus mu square by 2 factorial इसी तरीके से इन्फिनिटी तक जाएगा तो यह value हो जाएगा e to the power minus mu mu और यह जो है यह series है exponential series इसका value होता है e to the power mu यहाँ पे mu है और यह infinity तक जा रहा है तो यह होता है इसका value तो यह cancel हो जाएगा और यहाँ बचेगा mu तो यहाँ पर हम लोग देख लेंगे कि mean यानि कि expectation of x जो होता है poisons distribution में वो mu होता है तो यह हम लोग याद रखेंगे और variance हम लोग next video में निकालेंगे so thank you so much for watching